नमस्कार दोस्तों, जानते हैं कल किससे मुलाकात हुई? बड़ी अनोखी मुलाकात थी। वो मुलाकात हुई विराम चिन्ह से, punctuation mark से, और उसने अपना परिचय मुझे खुद दिया और बताने लगा कि मैं कैसे कैसे प्रयोग में आता हूँ। जरा आप भी देखिए और मिलिए उससे।
जानते हैं मुझे मैं कौन हूँ? <laughs> मैं हूँ विराम चिन्ह। आज मैं आपको अपनी पहचान स्वयं कराऊंगा ताकि आपको लिखने और पढ़ने में मैं आसानी से समझ में आ सकूं। कुछ लोग मुझे विराम भी बोलते हैं, लेकिन मुझे कोई आपत्ति नहीं है। हाँ, एक बात बताऊं, मेरी कोशिश रहती है कि लिखित वाक्यों में मैं किसी न किसी रूप में उपस्थित रहूं। मेरा पहला रूप है पूर्ण विराम। जैसा कि नाम से पता लगता है, मैं वाक्य पूरा होते ही उपस्थित हो जाता हूँ। उदाहरण, मेरा नाम राजन है, पूर्ण विराम। मैं राकेश का छोटा भाई हूँ। यह है मेरा रूप अल्प विराम। इसे इंग्लिश में कॉमा कहते हैं। जब भी वाक्य में एक ही तरह की वस्तुओं को सूचित करने वाले शब्द आते हैं तो मैं उपस्थित हो जाता हूँ। जैसे राम कॉमा श्याम और रहीम मित्र हैं। मेरा रूप है उपविराम का। मूल बात लिखने से पहले मुझे स्थापित कर दें तो मैं गदगद हो जाऊं, मतलब मूल बात लिखने के बाद इसका प्रयोग होता है। कोलन का उदाहरण है राम तीन हैं, कोलन श्री राम, परशुराम और बलराम। दूसरा उदाहरण माँ कोलन यानी कि उपविराम, ममता की प्रतिमूर्ति। मैं हूँ अर्धविराम, पूर्ण नहीं हूँ मैं, मैं वाक्य के बीच में ही शोभायमान हो जाता हूँ। उदाहरण देखिए, जब भी श्याम आता है तुम भी आ जाते हो। सूर्योदय हो गया, चिड़िया चहकने लगी और कमल के फूल खिल गए। मैं हूँ प्रश्नवाचक चिन्ह। मेरे आ जाने से बात में प्रश्न आ जाता है और आपसे उत्तर की अपेक्षा की जाती है। मैं हूँ विस्मय सूचक चिन्ह, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन। वाक्य में विस्मय भरा हो तो मैं उपस्थित हो ही जाता हूँ। अरे तुम कब आए, तो अरे के बाद विस्मय सूचक चिन्ह लगेगा। मैं हूँ रेखिका चिन्ह। शब्द के बाद मुझे लगा के उसकी परिभाषा, उसकी उपयोगिता आदि आप बता सकते हैं।
जैसे के बाद मैं लगा हूँ यहाँ पर उदाहरण में। मैं हूँ संयोजक चिन्ह, एक तरीके से रेखिका का भाई हूँ, अपने भाई के जैसा छोटा रूप हूँ, मतलब रेखिका से छोटा। मैं अभिन्न शब्दों के बीच में आकर उनका प्यार बढ़ा देता हूँ, जैसे माता पिता, भाई बहन। मैं हूँ विवरण चिन्ह। विवरण लिखने से पहले मुझे लगाइए और जैसे मेरे रूपों के बारे में आपने अभी लगाया है तो ये विवरण चिन्ह है। मैं हूँ कोष्ठक चिन्ह, इंग्लिश में ब्रैकेट कहते हैं। मैं अपने मुंह में उसी शब्द या शब्दों को स्थान देता हूँ जिनका संबंध मेरे पहले आए शब्दों से हो, मतलब उसी बात को ब्रैकेट में हम बता देते हैं। जैसे वह मुंबई ब्रैकेट में महाराष्ट्र रहता है, कोष्ठक चिन्ह लगा दिया गया है। ये है उद्धरण चिन्ह, मेरा नया रूप। मैं मूल शब्द या शब्दों को घेर कर उसकी उपयोगिता दूसरों की नज़रों में ले आता हूँ। जैसे राम ने कहा सीता अच्छी है, ये है मेरा नया रूप, पुनरुक्ति सूचक चिन्ह। मेरा प्रयोग करने से एक ही शब्द को एक के नीचे कई बार लिखने से आप बच जाते हैं, मतलब एक ही शब्द आपको बार बार लिखना हो तो आप मेरा उपयोग कर सकते हैं। जैसे श्री लालू यादव, तो श्री श्री आपको दो बार लिखना है तो उसके नीचे मेरा पुनरुक्ति सूचक चिन्ह लगा सकते हैं। लाघव चिन्ह, इसे संक्षेप सूचक चिन्ह भी कहते हैं। यदि शब्द को संक्षेप में लिखना हो तो आप मेरा उपयोग कर सकते हैं। मैं हूँ अक्षर लोप चिन्ह। किसी भी बात को उसके अधिकार में बताना हो तो मैं प्रयोग किया जाता हूँ। मैं हूँ विस्मरण चिन्ह। कभी-कभी गलती से आपका कुछ रह जाता है, लिखने से छूट जाता है, तो मेरा उपयोग करके आप फ़ायदा उठा सकते हैं। आशा है आप ने मुझे अब अच्छी तरह पहचान लिया होगा। देखते रहिए Logic Touch, इसको सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलिएगा। दोस्तों बाय।